मौत के बाद सैंतालीस बार मारने की क्या ज़रूरत है?
छुरा सलिया स्क्रू ड्राइवर इससे नहीं मारा सर।
तो साउथ की amazing suspense thriller action comedy and romantic web series Hindi में देखना चाहते हो तो एंड तक बने रहो। अभी मैं आपको top ten best South Indian Hindi dubbed web series के बारे में बताऊंगा जो ट्रस्ट मी आपकी होश उड़ा देगी। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो स्किप मत करना।
ये दोनों कल रात दस बजे तुम्हारी गाड़ी में मरे हुए मिले हैं।
नंबर टेन इरुधुरुवम 7.9 IMDb rated. ये साइकोलॉजिकल Thriller सीरीज कहानी एक पुलिस ऑफिसर की है जो एक लेडी की मर्डर मिस्ट्री केस को इन्वेस्टिगेट कर रहा है एंड इन्वेस्टिगेशन से यह मालूम होता है कि यह मर्डर किसी साइकोपाथ ने की है। तो वो साइको कौन है, उसका मोटिव क्या है, आगे वो कितनों का खून करेगा एंड कौन उसे रोकेगा, यही सीरीज की आगे की कहानी है। इसके दो सीजन हैं। मैं सीजन वन की बात कर रहा हूँ जिसमें नाइन एपिसोड्स हैं जो कि तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट की है। तो इस शो की फर्स्ट पॉजिटिव पॉइंट है इसकी स्टोरी, उस पुलिस ऑफिसर एंड साइको के बीच चल रही माइंड गेम्स कहानी को काफी इंगेजिंग बनाती है। सेकंड इसकी पॉजिटिव पॉइंट है कहानी का suspense एंड इसमें आने वाली ट्विस्ट एंड टर्न। तो इंटरेस्टिंग वेब सीरीज है, Hindi में सोनी लिव के ऐप पे देख सकते हो। Number nine Locked and Ayali. Number nine पे दो वेब सीरीज हैं। लॉक्ड एक Thriller सीरीज है जिसमें एक डॉक्टर के घर कुछ लोग चोरी करने जाते हैं बट मामला पूरा उल्टा हो जाता है। वहां पे हमें एक अलग ही मौत का खेल देखने को मिलता है। तो उस डॉक्टर के घर इसके साथ क्या क्या होता है ये इस मिनी सीरीज की आगे की कहानी है जिसके सेवन एपिसोड्स हैं। इस वेब सीरीज में कई ऐसे मोमेंट्स हैं जहां सांसें थम जाती है बट इसकी स्क्रीन प्ले की पेसिंग फास्ट होती तो मजा डबल हो जाता। सेकंड वेब सीरीज है अयली जो एक ड्रामा सीरीज है एंड एक यंग लड़की की कहानी को फॉलो करती है जो अपने गाँव की परंपरा को तोड़ अपने सपने को पूरा करना चाहती है। कहानी में सभी चीजें कंजर्वेटिव होने के बाद जितना इमोशनली फनी वे में एंड ब्यूटीफुली इस कहानी को प्रेजेंट किया गया है, आप इसे एंजॉय करोगे। तो इसके एट एपिसोड्स हैं, Hindi में जी फाइव के ऐप पे देख सकते हो।
सबको काट डालूंगा।
नंबर एट मथागम। तो सीरीज में कैट एंड माउस की गेम चल रही है जहां कुछ गैंगस्टर्स ने पूरी सिटी में कुछ बहुत ही धमाकेदार करने का प्लान किया है जिसे एक एसीपी रोकने की कोशिश करता है। इस वेब सीरीज की फर्स्ट पॉजिटिव पॉइंट है इसकी स्क्रीन प्ले। कहानी को कैट एंड माउस की गेम जैसे डिजाइन किया गया है जहां उस गैंगस्टर को रोकने के प्रोसेस में जो पुलिस के अंदर ही चल रही करप्शन सामने आती है वो इंटरेस्टिंग है। सेकंड पॉजिटिव पॉइंट है इस कहानी के सभी गैंगस्टर्स, हालांकि वो सभी गलत हैं बट आपको उनके कैरेक्टर काफी ज्यादा पसंद आएगी। इसकी थर्ड पॉजिटिव पॉइंट है इसकी रन टाइम। सीरीज में सिर्फ पांच एपिसोड्स हैं बट ट्रस्ट मी आप इस वेब सीरीज को काफी ज्यादा एंजॉय करोगे। तो Hindi में हॉटस्टार पे देख सकते हो।
चिंगापुर में एक खतरनाक गेम चल रहा है।
नंबर सेवन द जंगाबुरु कर्स। एक बेटी अपने मिसिंग फादर के खोज में है जो उसे उड़ीसा के जंगलों में चल रही एक काफी बड़ी क्राइम से लिंक करती है। तो उस जंगल में क्या चल रहा है, उसके पिता कहाँ गायब हुए, इन सब का जवाब आपको इस सीरीज के सात एपिसोड्स में देखने को मिलेगा। तो क्या ये सीरीज आपको देखनी चाहिए? तो आंसर है हाँ। अगर तुम्हें क्राइम Thriller सीरीज देखना पसंद है जिसमें मिस्ट्री हो, इंटरेस्टिंग इन्वेस्टिगेशन सीन हो, तो ये सीरीज आप देख सकते हो। जो इसकी स्क्रीन पर है जिस तरह से कहानी में हमें नई नई चीजें देखने को मिलती है एंड जो इसका एक suspense बना रहता है, ट्रस्ट मी आप इस वेब सीरीज को एंजॉय करने वाले हो। तो Hindi में सोनी लिव के ऐप पे देख सकते हो। एंड ऐसे ही awesome movies and web series की रिकमेंडेशन मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना।
सैतालीस बार छुरा घोंपकर फिंगरप्रिंट्स ना मिले इसलिए वहाँ जो पेंट था वो भी डाल दिया।
Number six November story. 7.6 IMDb rated November story एक suspense Thriller वेब सीरीज है, जहां किस तरह से एक बेटी अपने बाप को, जो एक मर्डर केस का प्राइम सस्पेक्ट है, उसे बचाने की कोशिश करता है, ये हमें इस मिस्टीरियस वेब सीरीज में देखने को मिलता है। सीरीज में बहुत से नेगेटिव है, जिस वजह से सीरीज काफी ज्यादा इंगेजिंग हो जाती है। बस इसकी फर्स्ट एपिसोड कहानी को सेट करने में काफी ज्यादा टाइम लेती है, जो थोड़ा सा बोरिंग है। तो क्यों आपको ये वेब सीरीज देखनी चाहिए? अगर तुम क्राइम Thriller सीरीज के फैन हो तो डेफिनेटली ये तुम्हें पसंद आएगी, क्योंकि जो मर्डर इन्वेस्टिगेशन सीन चल रही होती है, जिसके थ्रू अनुराधा अपने बाप को बचाना चाहती है, एंड जिस तरह से कहानी में ट्विस्ट पे ट्विस्ट आती है, ये सभी चीजें तुम एंजॉय करोगे। तो Hindi में हॉटस्टार पे देख सकते हो। नंबर फाइव विलांगु। तो सीरीज में एक के बाद एक क्राइम हो रही है। पहले एक घर में चोरी होती है, जिसके बाद पुलिस को एक डेड बॉडी मिलती है जो पूरी तरह से सड़ चुकी है, एंड then एक और मर्डर हो जाती है। तो इन तीनों ही मिस्टीरियस क्राइम केस को एक पुलिस ऑफिसर इन्वेस्टिगेट करता है, जो खुद भी अपनी पर्सनल लाइफ में परेशान है। तो उस चोरी, उस डेड बॉडी एंड इसके बाद हुए मर्डर, इसके पीछे की मिस्ट्री क्या है, क्या इनमें कोई कनेक्शन है एंड कैसे अपना हीरो इन मिस्टीरियस केस को सोल्व करेगा, ये आपको इस सीरीज में देखने को मिलेगा। तो seven point nine I M D B rated Vilangu series की सबसे खास बात है इसकी स्क्रीन प्ले। यकीन करो ये सभी क्राइम्स स्टोरी में आपको चिपका के रखती है। सेकंड पॉजिटिव पॉइंट है इस सीरीज की suspense, जो वाकई में आपको थामे रखेगी एंड जब इसके ट्विस्ट एंड टर्न रिवील होते हैं तो मजा और भी बढ़ जाती है। वैसे यह सीरीज अभी Hindi में डब नहीं की गई है, बट जी फाइव पे देख सकते हो इसके सात एपिसोड्स हैं। नंबर फोर वधंधी। नंबर चार पे है एक मर्डर मिस्ट्री वेब सीरीज, जहां पुलिस को एक लड़की की डेड बॉडी मिलती है, जिसका खून करने के बाद उसे ऐसे ही सड़ने के लिए जंगल में छोड़ दिया गया था। तो ये डेड बॉडी किसकी है, किसने इसका खून किया एंड क्यों, ये हमारे एस जे सूर्या इस कहानी में इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करते हैं, जिनकी खुद की भी पर्सनल लाइफ की यगी पड़ी होती है। तो स्टोरी में हमें मल्टीपल नेगेटिव उस लड़की को लेकर सुनने को मिलती है, जो केस को और भी पेचीदा कर देती है। बट जैसे जैसे एस जे सूर्या इन्वेस्टिगेशन में आगे बढ़ते हैं एंड जैसे जैसे इसके suspense पर से पर्दा उठता है, ट्रस्ट मी इसका क्लाइमेक्स आपका दिमाग घुमा देगा। तो एट के IMDb रेटिंग के साथ एट एपिसोड की ये suspense thriller web series definitely आपको अमेजन prime video पे देखनी चाहिए।
उसे राजनीति के बारे में पता ही क्या है?
कॉन्वेंट में पढ़ी लिखी अंग्रेजी बोलने वाली मैडम का यहाँ क्या काम?
नंबर थ्री क्वीन। ग्यारह हजार I M D B votes and seven point seven के IMDb रेटिंग के साथ Queen one of the top rated web series है, जो आपको मिस नहीं करनी चाहिए। सीरीज जयललिता की बायोग्राफी दिखाती है कि कैसे वो इंडियन सिनेमा की one of the best actress बनती है एंड देन पॉलिटिक्स को ज्वाइन करती हैं। सीरीज के स्टार कास्ट में है Ramya Krishnan and the way she has portrayed her character आप किसी दूसरे को इमेजिन ही नहीं कर सकते। ग्यारह एपिसोड की इस सीरीज को काफी इंटरेस्टिंगली प्रेजेंट किया गया है। एक्टर्स की परफॉर्मेंस एंड इमोशनल सीन का डायरेक्शन काफी ज्यादा औसम है। हालांकि कई सीन्स में सीरीज काफी ज्यादा बोरिंग लगती है, बट फिर भी आप इसे एंजॉय करोगे तो Hindi में इस प्लेटफॉर्म पे देख सकते हो।
नंबर टू पावा कडाईगल। चार एपिसोड की यह एंथोलॉजी ड्रामा सीरीज चार ट्रेजेडी स्टोरी के थ्रू डिफरेंट सोशल इश्यूज जैसे love affair, transgender love, social pride, honesty and sin को कवर करती है, जिनसे आपको शायद ऐतराज हो बट इन स्टोरीज को देखने में मजा आता है। द वे ये सीरीज सोसाइटी के डार्क रोल्स को दिखाती है, जो डायलॉग्स यूज की गई है अकॉर्डिंग टू स्क्रिप्ट परफेक्ट है। एंड इस वेब सीरीज की सबसे बड़ी पॉजिटिव पॉइंट है ईच एंड एवरी स्टोरी में इमोशनल सीन का डायरेक्शन। ट्रस्ट मी, कुछ सीन्स तो आपको रुला देगी, तो एक चांस तो इस सीरीज को बनता है। तो Hindi में इसे Netflix पे देख सकते हो। और अब बात करते हैं इस लिस्ट की नंबर वन सीरीज की, जिसकी क्लाइमैक्स आपके दिमाग घुमा देगी। तो एक तो एक स्मॉल टाउन में एक रात को एक फैक्ट्री में आग लग जाती है एंड उसी रात एक लड़की वहां से गायब हो जाती है, जिसके बाद अब पुलिस इन दोनों ही इंसिडेंट को इन्वेस्टिगेट कर रही है।
साल 1990 में जब यह फैक्ट्री शुरू हुई थी, उस दिन भी एक लड़की गायब हुई थी। अब जब ये फैक्ट्री जली है, एक और लड़की गायब है।
तो किस तरह से ये एक्सीडेंट एंड सिंपली मिसिंग का केस एक मर्डर मिस्ट्री का फॉर्म लेती है एंड आगे पूरे टाउन में क्या क्या केओस का माहौल क्रिएट होता है, ये इस वेब सीरीज की कहानी है। तो 8.2 IMDb rated Swirl the Vortex एक suspense Thriller वेब सीरीज है, जिसके टोटल 8 एपिसोड्स हैं एंड ट्रस्ट मी इस सीरीज की स्क्रीन पर ये आपको बांध के रखेगी। कहानी में ऐसे ऐसे ग्रे सेट कैरेक्टर्स हैं एंड ऐसी ऐसी ट्विस्ट एंड टर्न हमें इसमें देखने को मिलती है कि फैन होने वाले हो। तो एक दिमाग घुमाने वाली awesome suspense thriller web series miss नहीं करना चाहते तो Hindi में prime video पे देख सकते हो। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी एंड thanks for watching.